अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई पिटारा बाजी का वीडियो नहीं आया, वो तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मियाँ बीवी की झगड़े हुए थे, उसके ऊपर आगे बात करते हैं। सबसे पहले इसने वीडियो में दिखाई कि झूला टूट गया है। तैयबा और जो झाड़ू वाली चुड़ैल की बेटी है वो दोनों बैठे हुए थे, झूला टूट गया। और जिस दिन इसने ब्लॉग शुरू किए उस दिन भी उसने वो सीन दिखाई और अपने मुंह से बोल रही है कि दो दिन हो गया है, दो दिन पहले भी मैंने आप लोगों को बताई थी कि ये झूला टूट गया है, दो दिन हो गए, वो चीज़ वहीं के वहीं पड़ी है। ये औरत ने खुद तो करती नहीं है, करवाने की भी जहमत नहीं की कि वो चीज़ को ये साफ़ करवाए या उठाए। इतनी गंदी, इतनी गंदी इसकी गैलरी पड़ी हुई है। वो तो रमज़ान और अनीता थे तो फ़ौरन फ़ौरन नाचते थे इसके आगे। अब ये जो झाड़ू वाली चुड़ैल है, इसकी बेटी है, तो वो घर के काम करे या वो खाना बनाए, इसके कपड़े बर्तन झाड़ू पोता करे या वो बैठ के इसकी गैलरी साफ करे। और आप लोगों को पता ही है कि ये है ना यही room में सोती है। अब ये room अगर खुला रहता, कोई आना जाना किसी का रहता, ओपन रहता ये दरवाज़ा, तो उन लोग ज़रूर साफ़ करते। लेकिन उन लोगों को पता है ना कि ये पूरा दिन इधर ही बैठती है, फिर रात में ये इधर ही सोती है, किसके साथ वो तो बताने की ज़रूरत नहीं है। तो उन लोग तो आ ही नहीं सकते, इसके सोए हुए ही उन लोग सारे घर का काम कर लेते हैं, खाना बना लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। अगर के ये वाला room ओपन पड़ा हुआ रहता ना तो उन लोग ज़रूर ये गैलरी भी साफ़ कर देते। लेकिन जाहिर सी बात है कि जब room बंद रहता है तो वो लोग साफ़ कैसे कर सकते हैं। और पिटारा को देखो कि आके बेशर्म की तरह बता भी रही है कि दो दिन से ये ऐसे के ऐसे ही पड़ा है। लख दी लानत पिटारा तेरी काम चोरी के ऊपर। अब बताओ कि नज्जो झाड़ू वाली चुड़ैल को क्यों इजाज़त नहीं है घर में वीडियो बनाने की? वो बाहर जाती है, पानी बह रहा है, आसमान में पक्षी उड़ रहे हैं, हवा आ रही है, गर्मी लग रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है करके वो जाके बाहर के वीडियो बना बना के आ रही है। जाहिर सी बात है, अब ये बात सोचो कि चोर की दाढ़ी में तिनका है ना, चोर की दाढ़ी में तिनका ही तो है ना, तभी तो ये वीडियो नहीं बनाने दे रही है घर में कि कोई आता जाता है, किसी के साथ में इसका कुछ चालू है, तभी तो ये घर में वीडियो नहीं बनाने देती है कि कहीं गलती से ये लोग उसकी प्रूफ ना जमा कर ले, है ना। क्योंकि उसको बहुत अच्छे से पता है ये जो झाड़ू वाली चुड़ैल नज्जो है ना, ये इसके प्रूफ जमा करती है। तो ऐसे वैसे प्रूफ जमा कर लेंगी और जैसे ही पकड़े जाएंगी, अगर वो बोलेंगी कि क्या कर रहे थे, तो बोल देंगी कि मैं तो व्लॉगिंग कर रही थी। इसके लिए उसने व्लॉगिंग से ही मना कर दी है इसको। बाकी हंस रही है, जोर जोर से हंस रही है कि तुम लोग गिर गए, अच्छा हुआ हम लोग नहीं बैठे हुए थे वरना हम लोग गिर जाते। अरे पिटारा तू गिरती ना इतना मज़ा आता, काश को वो टाइम पे तू गिरती और वही टाइम पे ना कोई वीडियो बना रहा होता, या तू खुद झूला झूलते झूलते ना वीडियो बना रही होती और तू डालती ब्लॉग में, तो इतना मज़ा आता ना जिसकी कोई हद नहीं है। दूसरे के ऊपर हंस रही है बेशरम, एक बार भी पूछी कि कहीं लगी तो नहीं, कहाँ लगी कहाँ नहीं लगी, नहीं, वो सब भाड़ में गया, हंस रही है बेशरम की तरह घटिया औरत।
अब बताओ कि दो बजे ये बच्ची को जब बातें कर रही है कि तुम ट्यूशन जा रही हो तो बताओ तुमको लेने कौन आए, मम्मा आए कि पापा आए। वो टाइम पे ये बिस्तर में बैठी हुई थी और इसने अपने मुंह से बोली है कि दो बजे आयत की ट्यूशन है और दो बजे ये बिस्तर में बैठ के उसका इंटरव्यू ले रही थी। बताओ अब ऐसी माँ रहे जो दो बजे सो के उठे तो जाहिर सी बात है बच्चे पढ़ लिए और टीचरों ने रख लिए, स्कूल ने उन लोगों को एक्सेप्ट कर लिए। इसकी ये सारी हरकतें है ना, इसके वजह से है ना स्कूल इसके बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे, ना पढ़ रहे थे ना अभी पढ़ रहे हैं ना कभी ज़िंदगी में पढ़ेंगे। और आप लोग खुद देख लेना, जब ये अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली करने के लिए बैठी है ना, ये, ये आयत के स्कूल जाने के एक आध डेढ़ घंटे के बाद में जब ये करने बैठी है तो इसका मुंह देखो, सो के उठेला मुंह है। और ये बोलती है कि मैं रोज़ सुबह जल्दी उठती हूँ। अभी ये बताओ कि तैयबा और मुस्तफ़ा तो जा रहे हैं ना स्कूल, तो इसने दिखाई कि मैं नाश्ता करवा रही हूँ उन लोगों को, मैंने टिफ़िन बना के दी, कुछ भी नहीं दिखा रही है ये। क्यों? क्योंकि इसको करना ही नहीं है ये सब, इससे सो के ही नहीं उठा जाता है तो टिकी टिफ़िन वगैरह क्या ही बना के देंगी, नाश्ता क्या ही करवाएंगी। वो घोंचू आता है और वो जो झाड़ू वाली चुड़ैल है वो रात का सालन और रोटी दे देती है, वो खाता है। बच्चे दिखते नहीं है खाते हुए, जाहिर सी बात है इसके बच्चे लोगों को आदत है चाय पराठा खाने की, वो लेके निकलता है और बाहर जाके नाश्ता करवा देता होगा, नहीं बनाता होगा वीडियो। उसकी वीडियो में साफ नजर आता है पिटारा उठी हुई नहीं रहती है, सोते पड़े रहती है वो और वो तैयबा सॉरी आयत, हाँ ये दोनों सोते पड़े रहते। और क्या पता भाई गोचू भी सुबह की वीडियो बनाता है या दोपहर की बनाता है कि दोपहर में आया बच्चे लोग को चलो ट्यूशन, क्योंकि इसके स्कूल, क्योंकि इसके बच्चों का मुंह देख के लगता नहीं है कि वो अब भी सो के उठे, उनका मुंह सूजा हुआ नहीं नजर आता है। तो कितना फेक कर रहे हैं, कितने लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये देखो। अच्छा, इसके बाद में पिटारा ने बोली कि मैंने कल ब्लॉग इसके लिए नहीं डाली क्योंकि हस्बैंड से झगड़ा होता है तो मूड ख़राब हो जाता है, दिल नहीं करता है वीडियो बनाने का। तो मैंने उनको बोली तुम्हारे बच्चे हैं, तुम्हारा सब कुछ है, तो मैं क्यों करूं, तो ये सब करने दिल करता है, मतलब कि ताने देने। तो पिटारा किसको सुना रही थी तुम्हें को तो ऐसा लग रहा है कि एजाज को सुना रही थी तू कि जाओ मैं नहीं आऊँगी वीडियो में, मैं मेरा थोबड़ा नहीं दिखाऊंगी, मैं ब्लॉग नहीं डालूंगी, क्योंकि ब्लॉग ना डालने से तो खाली जो एजाज है उसको ही तो डेली की नज़र नहीं आती है। गोंचू तो वहीं पे रहता है और हस्बैंड भी गोंचू है नहीं, तो हस्बैंड से झगड़ा हुआ, ये सारा कुछ बोलना, और बच्चे तुम्हारे हैं मैं क्यों करूं, तो बच्चे तो गोंचू के है नहीं तीनों में से एक भी, तो फिर तू किसको सुनाती है? उन लोगों को, तेरे यारों को सुनाती है जिनके बच्चे पैदा करके रखी है। और शर्म नहीं आती है ये बातें तू जताती इस तरह से है कि तू गोंचू को सुना रही है। जाहिर सी बात है ना तो गोंचू को गरज है तेरे बच्चों की और ना ही इसको पैसों की गरज है।
तो तू सुनाती किसको रहती है? मेरे को तो लग रहा है ना कि इसका है ना बहुत दिन से झगड़ा चल रहा है एजाज के साथ में, और एजाज से जो झगड़ा चल रहा है ना उसकी वजह से ना इतने वीडियो में ये किए गैप ली है। और जाहिर सी बात है कि एजाज से लड़ रही होंगी फ़ोन करके, पूरा दिन उसके साथ में फ़ोन पे लगी हुई होंगी, तो वो गुस्सा उसने निकाल के और फिर बाद में जता रही है कि मेरा तो गोंचू से झगड़ा हुआ। ले ले ले, गोंचू इतना झगड़ालू है जो तेरे पीछे पीछे घूमता है, जो स्कार्फ पहन लेता है, तेरे सर के पास में बंदर की तरह नाच नाच के मनाने की कोशिश करता है। इसकी इतनी हिम्मत कि ये तेरे से लड़ेगा और तू इतनी सीधी कि तू वीडियो नहीं बनाएंगी। गोंचू तेरे से लड़े और तू वीडियो ना बनाए। गोंचू ने तो आके एक लफ्ज नहीं बोला। कौसर की बारी आती है तो गोंचू आके धमकियां देता है, गांव भेज दूंगा, बहुत गर्मी है, फिर वहां पे पड़े रहना, सीधा गांव का रास्ता दिखाऊंगा। लेकिन तेरे टाइम पे वो आके एक लफ्ज नहीं बोलता है। बहुत बेगैरत और घटिया औरत है तू। अब देखो जो गोंचू ने वीडियो बनाया है, खैर उसके ऊपर तो मैं ब-, अ, ठीक से अलग से बात करूंगी, लेकिन इन लोग बोलते हैं ये गोंचू उठ के आता है मेरे बच्चों पे बात कर दी, बच्चों पे बात कर दी। अब बच्चों को लोगों के मुंह में दे कौन रहा है? अभी ये पिटारा को ये डायलॉग मारने की जरूरत थी कि मेरे बच्चे थोड़ी है, तुम्हारे बच्चे है, मैं क्यों करूं? तो लोगों को तो पता है कि उसके बच्चे नहीं है, फिर लोग बात तो करेंगे ना। और बच्चे सिर्फ दो मर्दों के है, तेरे नहीं है पिटारा, तूने नहीं निकाली थी, पैदा नहीं की थी, नौ महीना लेके नहीं घूमी थी। बात करने का तरीका सलीका कुछ भी नहीं सिखाई तेरी माँ ने, सिर्फ मर्दों के नीचे जा जा के चार चार घंटे निकालना, बस यही सिखाई है तेरी माँ ने। बेशरम दल्ली बे बेगैरत छिछोरी औरत, आ आके मर्द को अपने ही हस्बैंड को गंदा कर रही होती है लानती, यही सिखाई है तेरी माँ ने, घटिया औरत ने। ये आके उसकी धुलाई करते रहती है और वो आके मेरी वाइफ को कुछ नहीं बोलना, मेरे हराम के बच्चों को कुछ नहीं बोलना। शर्म नहीं आती है इनको बेगैरतों को। ये तो इनके घर में तो अलग ही सिस्टम चल रहा है, औरत आती है आदमी को गंदा करके जाती है, आदमी आता है औरत को प्रोटेक्ट करते रहता है, और लोग बैठ के पिटारा को ही सिंपैथी देते हैं। वाह, लगता है इनके घर में भी ये सिस्टम चलते होंगे ना, बैठ के आदमियों को जलील करते होंगे ये लोग, जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं ना, ये अपने भी आदमियों को ऐसे ही जलील करते होंगे और इनके आदमी ना इसी तरह से ना उनको चाटते होंगे बेगैरतों को। और जितना पिटारा ये एहसान जताती है ना तू कि मैं कर रही हूँ, मैं कर रही हूँ, मैं कर रही हूँ, मैं नहीं करूँगी, मैं नहीं करूँगी, अल्लाह करे तेरा चैनल सच में बंद हो जाए, फिर तेरे को कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बात बता, अभी तो तू चैनल चला के खूब एहसान जताती है कि मैं कर रही, मैं कर रही, लेकिन बच्चों के लिए तू क्या कर रही है ये बता। ना तो बच्चों की पढ़ाई लिखाई हो रही है, ना बच्चों के बाल बने हुए रहते हैं, ना उनको नाश्ता मिलता है, ना उनको टिफिन मिलता है, ना ही तो उनकी कोई भी अच्छी एक्टिविटी हो रही है, ना वो लोग कुछ सीख रहे हैं। सिर्फ बदतमीजी और ये सब गलत गलत हरकतों के अलावा उनके पास में कोई भी एक्टिविटी है नहीं, कुछ नहीं सीख रहे हैं। तो तू ये ताना जो देती है कि मैं क्यों करूं बच्चों के लिए, तो जब तू पहले भी जो गलत गलत काम करती थी लोगों के साथ में टैक्सियों में, और टैक्सी है ना तू, तो टैक्सियों में बैठ बैठ के तू जाती थी, तो वो तू किसके लिए करती थी?
क्योंकि आज भी नजर आता है कि तू तेरी अय्याशियों के लिए कमा रही है। तूने अपने मुंह से बोली ना कि बच्चों की पढ़ाई का नुकसान हुआ, तो नुकसान कैसे हुआ? तू घूमने गई हुई थी, तू अय्याशी करने गई हुई थी, वो वजह से ही नुकसान हुआ। तू गंदे कपड़े पहनती है, तेरे को ट्रेडमिल चाहिए, तेरे को सारी अय्याशी चाहिए, तो बच्चों के लिए तो तू कुछ कर ही नहीं रही है, तो फिर बच्चों का क्यों ताना देती है? अय्याशी तू कर रही है, प्रॉपर्टी तेरे नाम पे है, सारा कुछ तू खरीद रही है, तेरे लिए खरीद रही है, मजे तू कर रही है, नौकर चाकर रख के, बच्चों का क्या फायदा है इसमें? घर लेके बच्चों का क्या फायदा है? अगर के तू उनको अपने पैर पे खड़े कर देती तो एक क्या दस घर लेते, लेकिन नहीं, तूने क्या की है ना, तूने अपनी इज्जत बेची, घटिया औरत, और वो भी खुद के फायदे के लिए। बच्चों का नाम ले लेके बच्चा काट खेल खेल के तू अपनी अय्याशियां कर रही है। तो ये डायलॉग तो तू मारा मत कर कि मैं क्यों करूं बच्चों के लिए, घटिया औरत। अच्छा एक बात बताओ, ये जो ऊपर से नीचे तलक के अपने आप को शीशे में दिखाती है ये, तो इसमें बच्चों का क्या फायदा है? हम्म, बच्चे क्या सीखेंगे इससे? कोई मतलब ऐसा फायदा है कि आखिरत में उनको काम आएगा या दिन दुनिया में काम आएगा? तो पिटारा तू तेरी अय्याशियों के लिए, तेरे छिचोरेपन के लिए, तेरी हवस की बीमारी के लिए ये सारा कुछ कर रही है, समझ आई? और आज आके बोल भी रही है कि मेरा वजन बढ़ गया है। अरे तो भाई तेरे जैसों का ही वजन बढ़ेगा ना, जिनको ना काम है ना धंधा है ना मेहनत है, कुछ नहीं है, बस कैमरा लेके झूठ बोलना है तुझे। शाम के टाइम पे व्लॉगिंग शुरू करनी है, अब बस ये दिखाना है कि हम पार्क में आ गए, हम शॉपिंग करने आ गए, हम बाहर चाय बनाने आ गए, हम यहाँ पे आ गए, वहाँ पे आ गए, ये सब तुझे दिखाना है। इसके बाद में हो गई व्लॉगिंग है ना, तुझे खाना बनाना ना घर का कोई काम करना ना बच्चों को देखना, कुछ भी नहीं है तेरे को। तो तेरे जैसों का व्लॉग- वजन नहीं बढ़ेगा तो किसका बढ़ेगा? बेशरम आके बता रही है वजन बढ़ गया है, छिचोरी खाओ खदाड़ फुकट खाओ। जाहिर सी बात है अब इसके पास में ब्लॉगिंग करने के लिए तो कुछ है नहीं, तो क्या करती है, खाली खाली रूम खोलती है, देखो यहाँ पे कोई नहीं है, लाइट बंद कर देती हूँ। वाह क्या व्लॉगिंग है पिटारा तेरी, हैं। अच्छा आप लोगों ने एक चीज के ऊपर गौर करी, जब ये ऊपर पूरा दिन रह के जब ये नीचे उतरी है तो ये जाके इतना हैरत से पूछ रही है कि सेटिंग चेंज कर दिए, मतलब कि तू दो दिन से नीचे उतरी ही नहीं है पिटारा, या तू कहीं यार के साथ में हनीमून पे गई हुई थी जो तुझे पता ही नहीं है कि सेटिंग घर में चेंज हो गई, तेरे से बिना पूछे ही कर दी है वो लोगों ने और तूने देखी तक के नहीं थी, तू आके इस हैरत से पूछ रही थी। उससे तो यही साबित हो रहा है कि कोई तेरा यार आया था जो तेरे साथ में वो रूम में था दो दिन तलक, और तू नीचे झांकी तक के नहीं है, तू उतरी तक के नहीं है। उसी के वजह से तो तुझे पता नहीं चला ना कि क्या सेटिंग हुई है। बाकी एक चीज के ऊपर और गौर करना, गोचू ने कोई आइटम मंगाया।
और गोचू को ये बोल रही है कि अच्छा हुआ झगड़ा ख़त्म होने के बाद में ये आया है, वरना मैं पैसा नहीं देती। अब ये बात के ऊपर आप लोग खुद ही गौर करो कि इसके जो सपोर्टर है वो लोग चीखते रहते हैं कि गोचू ने सारा कुछ छीन लिया है, सब कुछ गोचू के पास है, गोचू के वजह से जब सब कुछ गोचू के पास है ना तो ये मजबूर है, ये लाचार है गोचू के साथ रहने के लिए। और ये खुद भी ऐसे जताती है कि दो ना मुझे पैसे दो ना, ईदी दो ना, इतने पैसे मेरे पास भी रहने दो ना। तो बताओ कि जिस तरह से ये बता रही है कि अगर के झगड़ा होने से पहले ये पार्सल आता तो मैं पैसा नहीं देती, मीन्स के सारा कुछ पिटारा के पास ही है ना, सारी कुछ जमा पूंजी और सब कुछ जो भी दागिने हैं, प्रॉपर्टी है, कार्ड ये वो जो भी है ना, सब कुछ पिटारा के पास है, गोचू के पास कुछ नहीं है। यहाँ तक के गोचू के चैनल का एडसेंस भी इसके पास है और गोचू की जो सैलरी आती है ना एडसेंस अकाउंट के अंदर जो बैंक अकाउंट डाला जाता है वो भी पिटारा का डाला हुआ है। वो अपने पैसे खुद से ले ही नहीं सकता है, वो मांगता है तो पिटारा देती है। और लोग बैठ के बोलते हैं कि गोचू ने सारा हथिया के रखा है ना तो मजबूरी में ये रह रही है। लख दी लानत तुम लोगों के ऊपर। बाकी फिर से इसने आज कमेंट की बात की कि कमेंट आता था, पहले भी हमने सेटिंग चेंज किए थे ना तो बार बार कमेंट आता था, मैं बार बार सेटिंग चेंज करती थी। अम्मा ने बोली कि बस अब रहने दो, जैसी है वैसी रहने दो, लेकिन जब कमेंट आता था फिर मैं करती थी। तो अभी मैंने दिखाई हूँ, अगर कमेंट आएगा ना तो फिर हम वापस से सेटिंग चेंज कर देंगे। मतलब क्या पिटारा तेरे को सारे कमेंट बराबर नजर आते हैं, है ना, सारे तू कमेंट देखती भी है, उसके ऊपर फिर तू अमल भी करती है, जो कमेंट तुझे अच्छे लगते हैं उनको फॉलो भी करती है। जैसे कि तूने प- दो दिन पहले का जो इससे एक दिन पहले का दो दिन पहले का वीडियो था जो तूने इग्नोर हस्बैंड लगाई थी, तो उसके ऊपर भी तूने बोली थी कि कमेंट आया था। तुझे वो लड़की का कमेंट नहीं आता जो इंडिया की है, डॉक्टर है? वो कमेंट रोज तेरे कमेंट बॉक्स में रहता है, रोज डेली रहता है। वो लड़की के लिए लोग दुआएं मांग रहे होते हैं वहां पे, वो कमेंट तुझे नजर नहीं आता? जो लोग तेरे से सवाल कर रहे होते हैं असगर को लेके, एजाज को लेके, जो रोज डेली ही कमेंट रहते हैं, वो कमेंट भी तुझे नजर नहीं आते हैं। और लानत भेजती हूँ मैं रोज वो इंडिया वालों के ऊपर जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, जो इसको देख रहे हैं, इसको वॉच कर रहे हैं, इसको वीविंग दे रहे हैं, उनके ऊपर लानत भेजती हूँ मैं कि इसने हमारे बेटी के लिए, हमारी बहन के लिए अभी तलक के एक लफ्ज नहीं बोली और इसको बैठ के चाटते हैं, इसको बैठ के प्रोटेक्ट करते हैं और इसके वीडियो देख के इसको डॉलर बना के दे रहे हैं। लख दी लानत तुम लोगों के ऊपर। और अब आके कोई ये तो बोल ही नहीं सकता है कि वो कमेंट नहीं देखती है। कमेंट का तो वो रोज बोलती है, डेली बोलती है, मुझे ये कमेंट आया, मुझे वो कमेंट आया। जो इसके हिसाब से इसको चाहिए रहते हैं ना वो कमेंट ये बराबर आके बताती है, बाकी के सारे कमेंटों को ये इग्नोर करती है। तो मैं लानत उनके ऊपर भेजूंगी जो लोग देख के भी ना इग्नोर कर रहे हैं कि पिटारा कितनी घटिया औरत है, देख के भी इग्नोर कर रहे हैं ना, लानत उन लोगों के ऊपर। अच्छा, ये बार बार हलीमा को, गोचू को, मतलब ये जो झाड़ू वाली चुड़ैल गोचू है, उसको उसकी बेटी को पूछ रही है आप लोगों को जाना है, उन लोग बोल रहे हैं नहीं, तो बोल रही है किसी को जाना ही नहीं है, यहीं पे रहना है। अच्छा पिटारा, जब तुझे जरूरत नहीं होती है, तुझे रखना नहीं होता है, तो तू बोलती है इनके मवेशी है, इनके छोटे छोटे बच्चे है, तो ये भाभी रुक नहीं सकती है, भाई रुक नहीं सकता है। अभी तेरे घर में नौकर नहीं है, तुझे नौकरों की जरूरत है, तो उनको स्क्रिप्ट दे के सिखा दी कि मैं पूछूंगी जाना है तो तुम लोग बोल देना कि नहीं जाना है। क्यों? क्योंकि लोग धो रहे हैं तुझे कि उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके स्कूल के जो नुकसान हो रहा है, तो तू नौकरों की तरह उनको रख के बैठी है, तो तूने उनको स्क्रिप्ट दे के ये बता बहाना बना के और ये बयान दिला दी। वैसे तुझे याद आ रही होगी नहीं रमज़ान की, इसके लिए भी ड्रामा कर रही है कि इनको जाना है तो रमज़ान तेरा जो यार है उसको तू हिंट दे रही है कि अब तू आ जा, है ना। और हलीमा को तू बोल रही है चले जाओ ना, चले जाओ ना, मतलब रमज़ान को तू धमकी दे रही है कि अगर तुम नहीं आए तो मैं हलीमा को निकाल दूंगी। अरे घटिया औरत, तू कितने गेम खेलती है ना, बहुत अच्छे से पता है। बाकी गोंचू को दिखा रही थी कि ये तो बिजी ही रहते हैं। अब जाहिर सी बात है जो थूके हुए सपोर्टर एक जैसा चिल्लाए जा रहे हैं, तेरे को क्लियर करने में लगे हुए हैं, तो ये स्क्रिप्ट दे रहा होगा ना कि इस इस तरह से क्लियर करो, ऐसी बात करो, वैसी बात करो, है ना पिटारा। फिर बोल रही है कि ये तो बिजी है, तो वो तेरी दलाली में बिजी रहता है ना पिटारा। चल बता वो किससे बात कर रहा था, बता पाएंगी? नहीं ना, नहीं बताएंगी किससे बात कर रहा था। पहले तो तू बहाना करती थी कि कौसर से बात कर रहा है, तो ये अभी जो कॉलों पे लगा हुआ रहता है ये किससे बात करता है? या तो तेरे कस्टमरों से या तो थूके हुए सपोर्टरों से, जिसको सिर्फ दिखावे के लिए तूने थूकी है, पीछे से काम पूरा पूरा करवा रही है उनसे। और इतनी बेशरम, इतनी बेढंगी औरत है कि सो के उठ के आई है शाम को और पूछ रही है क्या पकाए थे, चावल है खत्म हो गए, ये खत्म हो गया, वो खत्म हो गया। अब जाहिर सी बात है पिटारा तो पूरा दिन टांगे उठा के सोते रहती है, तो खा पी के सारा कुछ खत्म ही कर देंगे ना और रख ही देंगे ना फ्रिज में। और इससे साफ पता चलता है कि पिटारा ना पूरा पूरा दिन टांगे उठा के सिर्फ और सिर्फ सोए रहती है, उसको पता ही नहीं होता है कि घर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अच्छा, ये लोग बता रहे हैं ना कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो इससे कोई ये पूछे कि अगर बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो दिखाती क्यों नहीं है, नाश्ता क्यों नहीं देती है, टिफिन क्यों नहीं देती है? सिर्फ पहले दिन ही नजर आ, दिखाना था कि टिफिन दे रही है और बच्चे स्कूल जा रहे हैं। शर्म कर ले शर्म पिटारा। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।